स्टूडेंट्स, आज हम लोग Ghatnachakra 2023 की भारतीय इतिहास का भाग प्राचीन इतिहास के कुछ प्रश्न पढ़ेंगे, जो कि यूपी पीएससी, uppsc तथा अन्य राज्य की प्रारंभिक परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण होती है। तो हम लोग सबसे पहले प्राचीन इतिहास के प्रागैतिहासिक काल और हड़प्पा सभ्यता के कुछ प्रश्न पढ़ेंगे। पहला प्रश्न है, हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति थी। विकल्प हैं उचित समतावादी, दास श्रमिक आधारित, वर्ण आधारित, जाति आधारित। तो विकल्प ए सही है, उचित समतावादी। हड़प्पा के लोगों के सामाजिक पद्धति उचित समतावादी थी। सैंधव नगर अनेकानेक परंपराओं और प्रथाओं की पृष्ठभूमि वाले अनेकानेक लोगों के सम्मिलन केंद्र थे तथा समाज में किसी अंतः संघर्ष के चिन्ह हमें प्राप्त नहीं होते हैं। दूसरा प्रश्न है, हड़प्पा की सभ्यता के बारे में कौन सी उक्ति सही है? उन्हें अश्वमेध की जानकारी थी, गाय उनके लिए पवित्र थी, उन्होंने पशुपत का सम्मान करना आरंभ किया, उनकी संस्कृत सामान्यता स्थिर नहीं थी। तो विकल्प सी सही है, उन्होंने पशुपत का सम्मान करना आरंभ किया। हड़प्पा सभ्यता के लोग मुख्यतः मातृ देवी की उपासना करते थे, साथ ही पशुपत की उपासना भी करते थे। इस देवता के कई रूपों का अंकन हमें सैंधव पुरावशेषों में परिलक्षित होता है। मोहनजोदड़ो से प्राप्त एक मुहर पर अंकित त्रिमुखी पुरुष को मार्शल ने ऐतिहासिक काल के शिव का प्राग रूप कहा है। देखिए, इसमें जो विकल्प का भी उत्तर दिया गया है कि कौन सा विकल्प सही है, इसके बाद वर्णन भी किया गया है, इसलिए हमारा रिवीजन हो जाता है। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी के घर किससे बनाए जाते थे? ईंट, बांस, पत्थर, लकड़ी। तो विकल्प ए सही, ईंट। सिंधु घाटी संस्कृति की विशेषता इसकी नगर योजना प्रणाली थी। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो दोनों नगर दोनों नगरों के अपने अपने दुर्ग थे, जहां शासक वर्ग के लोग रहते थे। प्रत्येक नगर में दुर्ग के बाहर एक एक उससे निम्न स्तर का शहर था, जहां ईंटों के मकानों के सामान्य लोग रहते थे। इस संस्कृत के अधिकांश मकान ईंटों के बने थे। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता के शहरों की गलियां थी चौड़ी और सीधी, तंग और मैली, फिसलन वाली, तंग और टेढ़ी। तो विकल्प ए सही है, चौड़ी और सीधी। सिंधु घाटी सभ्यता में शहरों की गलियां चौड़ी और सीधी होती थी। यहाँ की सड़कें पूर्व से पश्चिम एवं उत्तर से दक्षिण की ओर जाती हुई एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। अगला प्रश्न है, हड़प्पा के निवासी ग्रामीण थे, शहरी थे, यायावर यानी कि खानाबदोश थे, जनजातीय थे। तो विकल्प बी सही, शहरी थे। हड़प्पा सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी, अतः यहाँ के अधिकांश निवासी शहरी थे। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के खंडहर निम्नांकित में से किस नदी के तट पर पाए जाते हैं? विकल्प है रावी, झेलम, ब्यास, सतलज। हड़प्पा रावी नदी किनारे जबकि मोहनजोदड़ो सिंध नदी किनारे पर अवस्थित है।
हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? विकल्प हैं मुद्राएं, कांसे के औजार, कपास, जौ। तो विकल्प सी सही है, कपास। सर्वप्रथम कपास का उत्पादन हड़प्पा वासियों ने किया था। कपास सैंधव लोगों की मूल फसल थी। इसी कारण यूनानी सिंधु सभ्यता को सिंडन कहने लगे, जो सिंधु शब्द से निकला है। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी की खुदाई में मिले अवशेषों में तत्कालीन व्यापारिक और आर्थिक विकास के द्योतक निम्न में से कौन से हैं? विकल्प है मिट्टी के बर्तन, बी मुद्राएं, सी नावें, डी मकान। तो विकल्प बी सही है, मुद्राएं। सिंधु सभ्यता के लोगों के जीवन में व्यापार का बड़ा महत्व था। इसकी पुष्टि हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और लोथल में अनाज के बड़े बड़े कोठारों के पाए जाने से ही नहीं होती, बल्कि बड़े भूभाग में ढेर सारी मिट्टी की मोहरों, एक रूप लिपि और मानकीकृत माप तौल प्रणाली के अस्तित्व से भी होती है। हड़प्पाई लोग सिंधु सभ्यता क्षेत्र के भीतर पत्थर, धातु, हड्डी आदि का व्यापार करते थे। ये लोग अपने तैयार माल को पड़ोस इलाक पड़ोस के इलाकों में पहुंचाने के लिए नावों और बैलगाड़ियों का प्रयोग करते थे। बहुत से हड़प्पाई मोहरें मेसोपोटामिया की खुदाई में निकली हैं, जिससे प्रतीत होता है कि हड़प्पाई लोगों ने मेसोपोटामियाई नागरिकों के कई प्रसाधनों का अनुकरण किया है। अतः अवशेषों की खुदाई में प्राप्त मुद्राओं से इस सभ्यता के व्यापार एवं आर्थिक गतिविधि का पता चलता है। हड़प्पा की सभ्यता किस युग की थी? विकल्प हैं कांस्य युग, नवपाषाण युग, पुरापाषाण युग, लौह युग। विकल्प ए सही कांस्य युग। हड़प्पा की सभ्यता का संबंध कांस्य युग से था। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी की सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? व्यापार, पशुपालन, शिकार, कृषि। तो विकल्प डी सही कृषि। सिंधु सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय कृषि था। कृषि के अधिशेष उत्पादन ने ही उन्हें व्यापार करने के लिए प्रोत्साहित किया, जिससे कि व्यापार व्यवसाय उन्नत अवस्था में पहुंचा। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी है? विकल्प है तमिल, खरोष्टी, अज्ञात, ब्राह्मी। तो सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि अज्ञात लिपि है। अगला प्रश्न है आपका, सिंधु लिपि में लगभग चौंसठ मूल चिन्ह, ढाई सौ से चार सौ तक अक्षर हैं, जो सलखड़ी का आयताकार मोहरों, तांबे की गुटखाओं आदि पर मिलते हैं। यह लिपि चित्रात्मक थी। यह लिपि अभी तक पढ़ी नहीं जा सकी है। अगला प्रश्न है, बिना दुर्ग के एकमात्र सिंधु नगर कौन सा था? कालीबंगन, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, चन्हुदड़ो। तो विकल्प डी सही है, चन्हुदड़ो। चन्हुदड़ो बिना दुर्ग का एकमात्र सिंधु नगर है। यह सिंधु नदी के बाएं तट पर स्थित है। यहाँ से बड़ी मात्रा में प्रसाधन सामग्री मिली है। यह एक औद्योगिक नगर था। मैके ने यहाँ से मनके बनाने का कारखाना ढूंढा।
भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर था। विकल्प है हड़प्पा, पंजाब, मोहनजोदड़ो, सिंधु। विकल्प ए सही है हड़प्पा। भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर हड़प्पा था। हड़प्पा की जब खोज उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में हुई थी तब यह अखंड भारत का भाग था। वर्तमान में यह पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में अवस्थित है। हड़प्पा क्षेत्रफल की दृष्टि से सिंधु सभ्यता का दूसरा सबसे बड़ा स्थल है, जबकि मोहनजोदड़ो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा नगर है। यह 250 हेक्टेयर में बसा था। मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा भवन कौन सा है? विशाल स्नानागार, धान्यागार, सशस्तंभ हॉल, दो मंजिला मकान। तो विकल्प बी सही है, धान्यागार। मोहनजोदड़ो का विशाल स्नानागार वहां पाया गया सबसे बड़ा स्मारक था। इसकी उत्तर से दक्षिण की ओर लंबाई चौवन दशमलव पचासी मीटर तथा पूर्व से पश्चिम की ओर चौड़ाई बत्तीस दशमलव नब्बे मीटर थी। मोहनजोदड़ो का, का धान्यागार पैंतालीस दशमलव बहत्तर मीटर तथा बाईस दशमलव छियासी मीटर चौड़ा था, जो कि वहाँ का सबसे बड़ा भवन था। पुरालेख विद्या का अभिप्राय है सिक्कों का अध्ययन, शिलालेखों का अध्ययन, महाकाव्यों का अध्ययन, भूगोल का अध्ययन। तो विकल्प बी सही है, शिलालेखों का अध्ययन। पुरालेख विद्या का अभिप्राय शिलालेखों के अध्ययन से है। अपवाह तंत्र का निर्माण सबसे पहले निम्नलिखित में से किस सभ्यता के लोगों ने किया था? विकल्प है मिस्री सभ्यता के लोगों ने, सिंधु सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों ने, चीनी सभ्यता के लोगों ने, मेसोपोटामिया सभ्यता के लोगों ने। तो विकल्प बी सही है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों ने। अपवाह तंत्र का सर्वप्रथम निर्माण सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों ने किया था। अगला प्रश्न है, पैमाने की खोज ने यह सिद्ध कर दिया है कि सिंधु घाटी लोग के लोग माप और तौल से परिचित थे। यह खोज कहाँ पर हुई? विकल्प है कालीबंगन, हड़प्पा, चन्हूदड़ो, लोथल। तो विकल्प डी सही है, लोथल। माप तौल से संबंधित साक्ष्य मोहनजोदड़ो और लोथल से प्राप्त हुए हैं। लोथल से हाथी दांत का बना मापक मिला है। यहाँ से गोदीवाड़ा का भी साक्ष्य मिला है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस द्रव्य का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किया गया था? विकल्प हैं टेराकोटा, कांसा, तांबा, लोहा। तो विकल्प ए से है टेराकोटा। हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से सलखड़ी का प्रयोग किया गया है। इसके अतिरिक्त मिट्टी, चरट, गोमेद आदि का भी प्रयोग किया जाता था। मिट्टी से बनी आकृतियों को टेराकोटा कहा जाता है। अतः उपयुक्त विकल्प ए होगा। सिंधु घाटी के लोगों की एक महत्वपूर्ण रचना निम्नलिखित में से किसकी थी? ए नटराज मूर्ति, बी नृत्य करती हुई बालिका, बुद्ध, नरसिम्हा। तो विकल्प बी से नृत्य करती हुई बालिका।
सिंधु घाटी के लोगों की एक महत्वपूर्ण रचना नृत्य करती हुई बालिका की मूर्ति है, जो कांस्य से निर्मित है। यह मूर्ति मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। देवी माता की पूजा संबंधित थी आर्य सभ्यता के साथ, भूमध्य सागरीय सभ्यता के साथ, सिंधु घाटी सभ्यता के साथ, उत्तर वैदिक सभ्यता के साथ। विकल्प सी सही है, सिंधु घाटी सभ्यता के साथ। देवी माता या मातृ देवी की पूजा सिंधु घाटी सभ्यता का एक विशिष्ट लक्षण था। पुरातात्विक साक्ष्यों से प्राप्त मातृ देवी की मृण मूर्तियों से इस बात का ज्ञान होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा संस्कृति के अध्ययन के साथ संबंध नहीं है? विकल्प हैं Charles Masson, Cunningham, M Wheeler, P S Vats. तो विकल्प डी आपका सही है, पी एस वत्स। ये जो है हड़प्पा सभ्यता संस्कृत के अध्ययन के साथ संबंध नहीं है। हड़प्पा संस्कृत के अध्ययन के साथ चार्ल्स मैसन, कनिंघम और मार्टिमर व्हीलर जुड़े थे। पी एस वत्स का इससे कोई संबंध न था, बल्कि माधव स्वरूप वत्स द्वारा हड़प्पा का अध्ययन किया गया था। कालीबंगा किस प्रदेश में विद्यमान है? विकल्प है उत्तर प्रदेश, सिंध, राजस्थान, गुजरात। तो विकल्प आपका सी से राजस्थान। राजस्थान में ही कालीबंगा पड़ता है। कालीबंगा राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में घग्गर नदी के बाएं किनारे पर स्थित सैंधव सभ्यता का एक महत्वपूर्ण स्थल है। कालीबंगा के लोग एक ही खेत में फसल उगाना जानते थे, एक ही खेत में दो फसलें उगाना जानते थे। यहाँ से भूकंप आने के प्राचीनतम साक्ष्य मिलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? विकल्प हैं sir John Marshall, R D Banerjee, A Cunningham, Dayaram Sahni. तो विकल्प डी सही है, दयाराम साहनी। हड़प्पा के टीले का सर्वप्रथम उल्लेख अठारह सौ छब्बीस ईस्वी में चार्ल्स मैसन ने किया था। उन्नीस सौ बारह ईस्वी में जे एफ फ्लीट ने यहाँ से प्राप्त की गई सामग्रियों पर रॉयल एशियाटिक सोसाइटी द्वारा प्रकाशित पत्रिका में एक लेख प्रकाशित किया। जनरल कनिंघम ने अठारह सौ तिरपन तथा अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में इसका सर्वेक्षण कर कुछ पुरावस्तुएं प्राप्त की। कनिंघम एवं फ्लीट हड़प्पा के पुरातात्विक महत्व का सही सही मूल्यांकन करने में असमर्थ रहे। उन्नीस सौ इक्कीस बाईस ईस्वी में सर जॉन मार्शल के निर्देशन में दयाराम साहनी ने पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में तत्कालीन मांटगोमरी संप्रत साहिवाल जिले में स्थित हड़प्पा सभ्यता के पुरातात्विक महत्व को उजागर किया। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष में हुई थी? 1935, 1942, 1901, 1922। तो विकल्प डी सही है, 1922। सिंधु घाटी सभ्यता का पत्तन नगर यानी कि बंदरगाह कौन सा है? विकल्प है कालीबंगन, लोथल, रोपड़, मोहनजोदड़ो। तो विकल्प बी सही है, लोथल।
लोथल अहमदाबाद गुजरात जिले में सरगवल नामक ग्राम के समीप स्थित है। 1955 तथा उन्नीस सौ बासठ के मध्य यहाँ एस आर राव के निर्देशन में खुदाई की गई, जहाँ दो मील के घेरे में बसे हुए एक नगर के अवशेष प्राप्त हुए हैं। यह छह खंडों में विभक्त था। यहाँ ऊंचे चबूतरे, रक्षा प्राचीर, सड़क तथा मकानों के अवशेष मिले हैं। यहाँ की सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि पकी ईंटों का बना हुआ विशाल आकार दो सौ चौदह गुणे छत्तीस मीटर का एक घेरा है, जिसे राव महोदय ने जहाज़ों की गोदी बताया है। इस प्रकार लोथल एक पत्थर नगर था। यह भोगवा नदी के किनारे स्थित था। लोथल में दो भिन्न भिन्न टीले नहीं मिलते। पूरी की पूरी बस्ती एक ही दीवार से घिरी थी। अगला प्रश्न है, लोथल नामक स्थान पर निम्नोक्त सभ्यताओं में से किसका जहाजी मालघाट था? विकल्प हैं सिंधु घाटी, बी मेसोपोटामियाई, सी मिस्री और डी फारसी। विकल्प ए सही है, सिंधु घाटी। लोथल नामक स्थान पर सिंधु घाटी सभ्यता का जहाजी मालघाट था। अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता के टेराकोटा में निम्नलिखित में से कौन सा पालतू जानवर विद्यमान नहीं था? ऑप्शन है भैंस, भेड़, गाय, सुअर। तो विकल्प सी सही है, गाय। सिंधु सभ्यता के टेराकोटा मिट्टी से बनी आकृतियों में गाय के आकृति का कोई साक्ष्य मौजूद नहीं है। अन्य दिए गए सभी जानवरों का इस संदर्भ में साक्ष्य मौजूद है। अगली आपकी टॉपिक है वैदिक सभ्यता। निम्नलिखित में से किस वेद ने में प्राचीन वैदिक युग की सभ्यता के बारे में सूचना दी गई है? विकल्प हैं आपके ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, सामवेद। तो विकल्प से ऋग्वेद। ऋग्वेद भारतीय आर्यों की ही नहीं अपितु समस्त आर्य जात की प्राचीनतम रचना है। यह भारत तथा भारतोत्तर प्रदेश के आर्यों के इतिहास, भाषा, धर्म एवं उनकी सामान्य संस्कृति पर प्रकाश डालता है। इसमें दस मंडल तथा एक हजार अट्ठाईस सूक्त है। अगला प्रश्न है, वैदिक गणित का सर्वाधिक महत्वपूर्ण ग्रंथ है शतपथ ब्राह्मण, अथर्ववेद, शुल्ब सूत्र, छंदोग्य उपनिषद। विकल्प सी सही है, शुल्ब सूत्र। वैदिक गणित का सर्वाधिक महत्वपूर्ण ग्रंथ शुल्ब सूत्र है। इसमें यज्ञ स्थल तथा अग्निवेदी के निर्माण तथा माप से संबंधित नियम वर्णित हैं। अगला प्रश्न है, वैदिक आर्यों का प्रमुख भोजन था जौ और चावल, दूध और इसके उत्पाद, चावल और दालें, सब्जियां और फल। तो विकल्प बी सही है, दूध और इसके उत्पाद। वैदिक आर्यों में के भोजन में दूध, घी, दही आदि का प्रमुख महत्व था। ऋग्वेद में दूध में यव यानी कि जौ डालकर क्षीर पकोदन तथा दही में बनने वाले पनीर का उल्लेख मिलता है। जौ के सत्तू को दही में डालकर करम्भ नामक भोज्य पदार्थ तैयार किया जाता था। ऋग्वेद में चावल और नमक का उल्लेख नहीं है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अन्न मनुष्य द्वारा सबसे पहले प्रयोग होने वालों में से था? विकल्प ए है जौ, जई, राई, गेहूँ। तो विकल्प ए सही है जौ। मनुष्य द्वारा सर्वप्रथम जौ का प्रयोग करने के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। वैदिक लोगों द्वारा किस धातु का प्रयोग पहले किया गया था? विकल्प हैं चांदी, सोना, लोहा, तांबा। तो विकल्प डी सही है आपका तांबा। ऋग्वैदिक लोगों द्वारा सर्वप्रथम तांबे का प्रयोग किया गया था। ऋग्वेद में आयस नामक धातु का उल्लेख है, किंतु इसकी रचना किंतु इसकी पहचान संदिग्ध है। कुछ विद्वान इसे तांबा, कांसा या लोहा बताते हैं, किंतु ऋग्वैदिक आर्य लोहे से परिचित नहीं थे। वेद शब्द का अर्थ है ज्ञान, बुद्धिमत्ता, कुशलता, शक्ति। विकल्प ए सही है ज्ञान। वेद शब्द का अर्थ ज्ञान होता है। अगला प्रश्न है, आर्य आर्य पूर्वों के साथ अपने संघर्षों में सफल रहे क्योंकि विकल्प हैं उन्होंने बड़े पैमाने पर हाथियों का प्रयोग किया, वे अधिक लंबे और अधिक बलवान थे, वे एक उन्नत शहरी संस्कृति से थे, उन्होंने घोड़ों द्वारा चलाए जा रहे रथों का प्रयोग किया। विकल्प डी सही है, उन्होंने घोड़ों द्वारा चलाए जा रहे रथों का प्रयोग किया। आर्य आर्य पूर्वों के साथ अपने संघर्षों में सफल रहे, इसका प्रमुख कारण उन्होंने घोड़ों द्वारा चलाए जा रहे रथों का प्रयोग किया। अगला प्रश्न है, इनमें से किस फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था? विकल्प हैं जौ, गेहूं, चावल, तंबाकू। विकल्प डी सही है तंबाकू। वैदिक काल के लोगों को तंबाकू फसल का ज्ञान नहीं था। भारत में तंबाकू पुर्तगालियों द्वारा ब्राजील से लाया गया। आर्य सभ्यता में मनुष्य के जीवन में जीवन के आयु के आरोही क्रमानुसार निम्नलिखित चरणों में से कौन सा विकल्प सही है? विकल्प है ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ, संन्यास। अगला विकल्प है गृहस्थ, ब्रह्मचर्य, वानप्रस्थ, संन्यास। अगला विकल्प है ब्रह्मचर्य, वानप्रस्थ, संन्यास, गृहस्थ। अगला विकल्प है गृहस्थ, संन्यास, वानप्रस्थ, ब्रह्मचर्य। तो विकल्प ए सही है। पहले ब्रह्मस्थ, पहले ब्रह्मचर्य, फिर गृहस्थ, फिर वानप्रस्थ, फिर संन्यास। हिंदू धर्म में मानव जीवन को चार अवस्थाओं में विभाजित कर आश्रम व्यवस्था का प्रावधान किया है गया है। हिंदू धर्मशास्त्र मनुष्य की आयु सौ वर्ष मानते हैं तथा प्रत्येक आश्रम के निमित्त 25-25 वर्ष की अवधि निर्धारित करते हैं। यथा ब्रह्मचर्य के लिए आरंभिक अवस्था से 25 वर्ष तक, गृहस्थ के लिए 25 से 50 वर्ष, वानप्रस्थ के लिए 50 से 75 वर्ष तथा संन्यास के लिए 75 वर्ष से 100 वर्ष तक। जाबालोपनिषद में सर्वप्रथम चारों आश्रमों का उल्लेख मिलता है। अगला प्रश्न है, प्रारंभिक आर्यों के बारे में निम्नोक्त कथनों में से कौन सा सही नहीं है? विकल्प हैं, वे संस्कृत बोलने वाले थे। विकल्प अगला है, वे घुड़सवारी किया करते थे, वे कई झुंडों में भारतवर्ष पहुँचे, वे मुख्यतः नगरों में निवास करते थे। तो विकल्प डी सही है, वे मुख्यतः नगरों में निवास करते थे। प्रारंभिक आर्य मुख्यतः गाँव में निवास करते थे, नगरों में नहीं।
आरंभिक वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था आधारित थी, शिक्षा पर, जन्म पर, व्यवसाय पर, प्रतिभा पर। तो विकल्प सी सही है, व्यवसाय पर। अब हम लोग अगले आगे के प्रश्न जो है पार्ट टू में पढ़ेंगे। अगला प्रश्न देखने के लिए और अगले पार्ट को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।